दवायर के लाइब प्रोग्राम में आपका स्वागत है नेताओं के जूट बोलने की अगर सजा मुकरर होती तो आज जो पूरी मध्य परदेश सरकार है वो जेल में होती उसकी वज़ा हम आपको बताएंगे पिछला लाइब प्रोग्राम जो इंटरनेट की वज़ा से कट गया था हम सिहोर जिले के बुधनी विधान सभाच्षेतर के जाजना गाओं में थे ये रहटी तहसील में अभी हैं यहां से 20 किलो मीटर है जो गाओं में किसान दुली चंद ने सोमार को आत्महत्या की थी वो उस सड़क से हम जाते हैं उस सड़क का आखरी गाओं था जहां पर नेटवर्क नहीं था जहां पर सड़क खराब थी उधर से कुछ दिन पहले शिवराज जी नर्मदा यात्रा लेकर के गुजरे थे उनकी बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स और दीवारों पर नारे भी लिखे हुए थे लेकिन शायद उन्होंने ये नहीं देखा कि वहां पर नेटवर्क नहीं है वहाँ पर सड़क नहीं है विकास से अच्छूता वो गाउं है गाउं के नाम पर जोपड़ पटिया हैं जिसमें तमाम छोटे-छोटे बच्चे हैं जो कभी स्कूल नहीं जाते जहां के लोग जो किसान हैं वो सब जमीन होते हुए भी अपनी खेती होते हुए भी सारे कृशी मजदूर हैं उन्हीं में से एक दुली चंद थे जिन्होंने कुछ दिन पहले तीन दिन पहले आत्महत्या कर ली उनके परिजन हमारे साथ हैं उनके भाई हैं और उनके बेटे हैं जिनको उनके गाउं से लेकर के हम रहटी तहसील तक आये हैं ताकि हमारी इनसे बात हो सके ये हमारे साथ आने को तयार हुए सहयोग करना चाहते थे और सबसे बड़ी बात किये सरकार को कुछ अपनी बातें अपना मैसेज उनके पहुँचाना चाहते हैं कि जो इनकी दशा दुरदशा है जो इनके गाउं के लोगों की हालत है जो किसानों की हालत है जो कर्ज के बोज के तले दब करके अपने प्राण दे रहे हैं आईए हम इनसे बात करते हैं भाई आपना नाम बताएं इंद्रकुमार कीर दुली चंद जी आपके पिताजी थे जिन्होंने सोमार को आत्महत्या कर ली थोड़ा दर्शकों को बताएंगे कैसे क्या हुआ था सुबह से बतला देता हूं सुबह उठे पिता जी सुबह उठके खेट पे गए उधाय से लोटके आये तो धक्के से खात हुई आ रहे थे आके अपने रेत पड़ेल थी उस पे आके गिर गए हम दोनों भाई बगल में थे घर के बगल में दुकाने उस दुकान पे हम बेठे मम्मी ने चिलाया कि आजाओ बेटे आजाओ जल्दी आओ हमने उनको देखा वो जल्दी से बगल में हमारे बलबंद भाई की गाली पर बिठाने हमने और रहेटी लेकर अस्पताल में आ रहे थे बेर रस्ता में सांत हो चुके थे तो यह जो आप इस यह कैसे कह सकते हैं कि नकी मौत कैसे हुएं उन्होंने आत्महत्या की यह बात आप कह सकते हैं जी उनके ऊपर भोत कर्ज हो गए था चाल computer हो गए थे दो लाग साट हजार बेंखाब हींडिया एक लाग चाल्य सधा जैले सहंकारी चैइप और दो लाग बेपारी के थे फसल भी नहीं हो पारही थी पनस साल से सोग देरं nosso आप कुछ भी निंगों करज़ा हो रहा है गयों भी वह थे शॉब कुंटल निकले कुल मात्र तो इनने बोला कि इसमें भी आज कैसे पटाऊं इसमें तो भी आज नहीं पटेंगे वह बेपारी का कर्ज था उनके लिए ने बहुत टेंशन में थे चार पांच पांच छे रोज से यह बोल रहे थे वे कि मैं इतना कर्जा होगा कांसे वहलं हैं तो किुमिमिंधे हैं अपने कितनी परभाई किये वह आपकी कितनी हैं ऑपके एक पास कितना है 9 एकड़ 19 डिसमेल 9 करषे जी जिए से आपके जीवी का चलाने भर का नहीं नहीं सर उसमें खेत हमारे एसे थे ऊचे नीचे फिलोट टाइब उसमें पानी भी नहीं मिलते हैं पानी मिलते तो तुराश शुक जाता है वो इतनी भी नहीं मिलते हैं हम तुरत उसको पानी दे पाएंगे विजली वहां पर दस घंटे मिलती है तो दस घंटे में से यह रिकार्ड है दस घंटे का तो बिजली चार या पाच घंटे मिलती है कभी इधर से फाल्त हो जाती इस साल हमने मूंग बोए थे 60 किलो, यह कुंटल मूंग निकली, इसका भी टेंसन था, कि उनने बोला था कि मैं यह मूंग का करज पटाऊंगा, कि हाइबेस्टर वाले को दूँगा, दवाई वाले को दूँगा, मैं केके का पेसे दूँगा. जर शाठ किलो मूंग बोई थी, कुल उपज हुई एक कुंटल, मतलब जो आपका जमा था उसमें आपको हासिल हुआ, चालिस किलो हासिल हुआ, साठ किलो मूंग बोई थी, एक कुंटल मूंग निकली. तो आप जो तीनों भाई मजदूरी का काम करते हैं वो मजदूरी खेतों में काम करते हैं है या कोई भी काम जो काम भी मिल जाता है, खेट का काम मिल जाता है, कुसी भी काम बतलाते हैं, हम वो काम पर चल जाते हैं और बाकी परिवार के लोग, आपकी माता जी, आपकी बहन, बहन भी जाती है, माता जी भी जाती है, सभी घरबर की जाते हैं, हम तो काम पर चचा आप बताएं आपके भाई थे वो जी नाम है आपका फुलचन बड़े भाई थे छोटे बड़े आपके बड़े भाई थे ये जो नेता हैं भाजपा के कैलाज विजे बरगी इन्होंने कहा कि ये कर्ज वाली बात जूठी है ऐसा सही है क्या अब भाईयों का परिवार अलग है अलग जी आप भी कर्जा है आप कर्जा है कितना 16,000,000 का जिस लिया था ये कर्ज ये का है कि अपना जिला सरकारी का है और कुछ टेक्टर में लिया उसका भी करज आया मदला मतला चल रहा है वो ये 16,000,000 का कर्ज कितने सालों में चड़ाब के उपर ये मुदला आठीक साल हो गाया है एक साल में कितना लिया था हमने लिये थे अपना थी तीन लाख हुँ और दो लाग अपना ये 16,000,000 का है और 11,000,000 बारा लाग टेक्टर सा किस्ते से मंदला बिया जी आज बना के मारा लाग में पड़ा हमको तो वो सारा मिला करके 16 जी तो आठ साल में आपने कुछ चुकाया या करजा कम भी कर रहा है कि अचा गाओं के सारे किसानों की यही हालत है जी पूरे जिते भी किर्थाने अचा आपकी उम्र कितनी है मेरी 45 साल जी आप बच्पन में थे तभी किसानों पर कर्ज होता था कि यह पीछले कुछ सालों से शुरू हुआ पर किष्वा सब्सक्राइब तो पर कितनें खेती पर अपने खेती तीने कृति lleva चाले नियु determination कि आप कितने खेती पर अपना क्र्चते करतें परिवार नहीं चल पाता है खेती से तो कुछ मिल जाता है तो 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 दोड़ा दाका देता है और अपना धंदपाने करते हैं और अच्छा खेती के अलावा भी कुछ करते हैं हाँ अच्छा यह जो छे लाख कर्ज था आपके पिता जी के उपर तो इस छे लाख में से कुछ आप चुकाते भी थे साल में फसल असल बेच के मजदूरी करके या जब से कर्ज लिया है तब से बना हुआ था यह विया चुकाते थे यह इतना तो फसल ही नहीं होती थी भी आज भी आज चुका देते थे अभी एक दो साल से तो भी आज भी नहीं चुक रहा है सालाना कितना पैसा मतलब पिछले साल मैं आपको ध्यान है कि पिछले साल या उसके पिछले साल कितना सा चुकाया नहीं, कुई किश्ट दी होगी वह याद है吗 जी लगबागो जी BT कितना 16000 लऄ दी थी by उन्सहकाप इंडीया में जी और साहुकार को को उनको पसिष्किन पस्विंचागज को साहुकार को उनको को दीए थे छाली से कहाचा की लगबग बस इतनी young कमाय थे मजदूरी में फसल में पस इतनी दीए थे अब उनको तीन साल हो गए चार साल उनको बैपारी से लिया है बस उनको बियात देते यह बोल रहा है हमारा पूरे पेसे दोख जी अच्छा जिसे आप नहीं दे पा रहे थे तो क्या आपके घर पे जो आपके दूसरे भाई हैं वो बता रहे थे कि साहुकार और बैंक की लोग दबाव डाल रहे थे कि करजा दो जी यह साहुकार यह करजा डाल रहे थे यह बेंक वाले थे यह उत्ते वो नहीं कर रहे थे फिर यह भी बोलते थे फिर यह साहुकार तो बहुत जादे वो कर रहे थे क्योंकि हमारे पेसे दो हमारे पेसे लोटा दो हमारा पास किसानों को कर्ज देनी की बात कैसे कौन कहता है कि कर्ज ले लिजे करें किसान कर्ज लेने लिए कियुं ले लें पड़ता है कि कोई विमार होगा पिर कहां लेकं लेकर भी मैं लाट पर दे सरकार के लोग यह कह रहे हैं कि यह जो अभी तक एक जून से अंदोलन चल रहा किसानों का किसान प्रदर्शन कर रहे थे सड़क पर उतरे थे तो इस बीच जो है खाली मध्य प्रदेश में छे किसानों ने आत्महत्या कर ली है अब सरकार में जो लोग हैं एक बड़े नेता हैं कैलाश वीजे बरगी हैं तो कह रहे थे कि हमको मालूम है कि किसी किसान ने करज के कारण आत्महत्या नहीं की है लेकिन आप कह रहे हैं कि आपके पिताजी परिशान थे और करज की वज़ह से इसलिए उन्होंने आत्महत्या की है तो सरकार यानि जो आपकी परिशानी है उसको जूटा सावित कर रही है तो सरकार से आप क्या कहना चाहेंगे हम कहना चाहरा है सरकार से हमारे पिता जी ने आत्म हत्त्य की है जो करज के कारण की है बे हमको जूट समझ जूट बोल रहा है हम तो सही आपको बतला रहे हैं बे बोल रहा है कि नहीं लेकिन यह जो भी आपका संदेश है वो आप सरकार तक पहुंचाएं हमारे माध्यम से पहुंचे या दूसरे माध्यम से पहुंचे पर यह जीवन का कोई solution नहीं होता है आप इस बारे में कभी नहीं सोचे हम आप से यही कहेंगे किसे हम Ihr फसल होती नहीं हमचे इने दिन और आपकी बہनों मजदूरी करते हैं बेहन सबसे छोटी है बेहन 16 साल की और माता जी की उम्र क्या होगी माता जी की उम्र होगी 40-42 साल में घर में जो नावालिक बच्चे हैं वो भी मजदूरी करते हैं जो बुजुर्ग लोग हैं एक दिन की मजदूरी कितनी मिलती है 1.5,022 रुपे मिल सकती है थोड़ा जाधा मेहनत का काम करते हैं तो सी 1.50 लपे मिलती है thisत Hazelgar इसमें जो आप खेटी से कमाते हैं जो मजदूरी करके कमाते इस दोनों पैसों से आपका घर तब भी नहीं चलता है नहीं चलता है और आपके घर में जो छोटे बच्चे हैं वो पढ़ने लिखने भी नहीं जाते हैं नहीं जाते हैं सर पेसे की विवस्ते ही नहीं हो पाती है आपके गाउं में स्कूल है सरकारी सरकारी है पाच वी तक पाच वी तक जी उसके तो आपके गाउं में कोई ऐसा है जिसने दसमी तक पहाई पूरी की हो या नहीं किसी नहीं तो चचा जिसे अभी आप देखिए देश दुनिया देखिए तो भुपाल आईए इंदोर आईए तो लोग हो भी सकते हैं दो चार लोग ने की भी होंगी जिनके पास विवस्थत है ने तो और किसी ने की तो इतना जमाना आगे चला गया है लोग पढ़ाई लिखाई के बगए लेकिन जिस गाउं में स्कूल नहीं है जिसमें कोई संसाधन नहीं है तो उस गाउं के जो lockdown पड़ सोदी निवाम दो किर्शान के इन के पढ़ी निवाक्त केLE निए ऑपने छिटीम पड़ाई सेपने सटी और इन पड़ार निलुकर ऊंदो किर्सान तो निए पड़ा पाएंगे जाजना जाजना गाउं में जो 25-30 घर होंगे उनकी ये हालत है कि सभी लोग करज में हैं किसे के बच्चे पढ़ने नहीं जाते हैं जो आस-पास के गाउं हैं जहां आप काम करने जाते हैं वहां भी ये हालत है अच्छा ये शिवराद जी का उनका छेत्र है यहीं से वो विधायक हैं और मुख्यमंत्री हैं तो कभी इस तरह की बात नहीं होती कि वो लोगों के लिए स्पूल खुलवाएं लोगों के लिए व्यवस्था कराएं कभी किसानों से कहें कि आप लोग आतमहत्या नहीं करिए हम आपके लिए कुछ करेंगे कभी ऐसा होता है अच्छा अभी जब नर्मदा यात्रा निकली थी पूरी सरकार निकली थी प्रदेश भर में कि हम नर्मदा बचाएंगे तो आपके गाउं से होकर कि वो गुजरे थे हमने देखा कि वो नई सड़क खोदवा के पटाई गई है जो बरसात में जिसमें कमर तक गड़ा हो गया है जिसमें पानी भरा हुआ है तो जब शिवराज जी आये थे तो उन्होंने गाउं की हालत नहीं देखी वो तो दूर से देखी थी देखी फिर उन्हें कुछ भी नहीं बोले निकल गए जराक हमने रोखा था उनको जराक हमाई जोसी भागा के वहां पर उन्हें देखके चले गए हमसे बोला कि मैं करूआंगा यह रोड़ी बनुआंगा आपने बोला था निस अब गाउंवाले ने हमने भी बो अब देजभर में जो किसानों की मरने की हालत है मध्यपरदेश में ही पिछले एक साल में 11000 से उपर किसानों ने आत्महत्या कर ली तो आप को क्या लगता है आप थोड़े बड़े बुजुर्ग हैं अब इस घर को आप देखेंगे संभालेंगे बच्चों को संभालेंगे किसानों की हालत यह ऐसे चलती रहेगी कि आपको लगता है नहीं है तो प्रदधान मंत्री जी शुराज जी से या प्रधानमंत्री जी से क्या कहना चाहते हैं कुछ संदेश है आपके बादोस्ता पड़ेक अगया है। अब यंग हैं आप क्या करना चाहते हैं स्ऺधाना चाहते हैं हमारा कर देए अँसके मं सबका अगर बिखिए MAV कर दिया जाए जो भी आपके Lo Systems कर दिया जाये आप की समस्या खतम हो जाएए सर फिलाल के लिए स्थिति में खतम तो हो जाएगी सर कंगालिक जो अभी मुश्किल हें वह खतम हो जाएगी सब्सक्राइब였습니다. देश में अलग अलग तरह की मिट्टी है अलग अलग जगा की उपज है जमीन की मालियत अलग अलग है आप एक भीघा गेहों अगर उगाते हैं तो उसमें कितना खर्चाता है उसमें कम से कम तो यह कुंटल गेहों में 5,6,6,6,6,5000 की करिम आया जाते हैं लागत फैसमें देखो यह कुंटल अपनी मालोग खाद मिलाते खाद मिलते हैं उसमें फिर भी और मुल्ग ऊर्मद्व मूर यह मिल verk लिए और पानी देते हैं द्वा भाय डालते हैं तो छे जार करह स्टाताएं ऐते हैं वह पांच शे कुंटल हो गांग होते हैं और वो भीकता है सोला सौ में तो लगभग उसमें जो आपकी लागत हुई तो उसमें थोड़ा बढ़ा करके आपको मिल जाता है जी तीन हजात कुंटल का भी गांग भीके तो किर्चान को कुछ बचे अच्छा आपके पिता जी के आत्महत्या करने के बाद में प्रशासन के लोग होते हैं जो अधिकारी होते हैं पुलिस के अधिकारी लेकपाल कानून गो इनमें से कोई आया आपके घर अपने घर तो अभी आम पाल्टी के आये थे और हमाई जीतू पटवारी बिधायक साब भी आये थे और उसके बाद में और कोई नहीं आये थे वो जीतू पटवारी आपके छेतर के विधायक हैं नहीं है हैं कहा कि हो इंदौर के हैं किस पार्टी के हैं कांग्रेस पार्टी के हैं तो प्रशासन से अच्छा जो लोग आत्मात्या करते हैं उनको सरकार कुछ मौाउजा देती है तो इस मौाउजा के बारे में कोई बात की आप से किसी ने कोई भी बात ने की हम से हम तो बहुत गंबिर इस्तिती में चल रहा है हमारा पास अभी फिलाल में दो रुपे भी नहीं तो यह आप देख रहे होंगे कि हम जहां-जहां से यह लाइब प्रोग् करज होना तगड़ा करज होना जैसे इनके घर पे दुली चंजी के पास 6 लाग का करजा था उनके भाई हैं इनके उपर 16 लाग का करज है और ये सिर्फ कृशी वजहों से नहीं है किसानी की हालत इतनी खराब है कि जो भी व्यक्ति किसानी कर रहा है वो अपना परिवार चलान ये भी हो सकता है कि जो व्यक्ति का परिवार नहीं चलता है वो उसके चलते भी आत्महत्या कर सकता है लेकिन निर्भर वो कृशी पर है उसके पास रोजगार नहीं है वो डेर सो रुपय में मजदूरी करता है उसके घर का जो नाबालिक बच्चा है वो भी मजदूरी करता है और जितने छोटे बड़े किसानों की बात जाने दीजिये जो 100-200-400 बीगे के काश्टकार हैं उनकी बात अगर जाने दीजिये तो जादा तर छोटे और सीमान्त किसान हैं जो करजे से दबे हुए हैं और जिनको अपना परिवार चलाने की मुश्किल हो रही है ऐसे में अगर बैंक से और साहुकारों से उनके उपर दबाव पड़ता है कि वे करजा वापस करें वे उनके पैसे वापस करें तो इसके इस परिशानी के चलते ये अतिवादी कदम शायद उनको उठाना पड़ता है कि वे आत्महत्या करते हैं और जब अभी आंदोलन चल रहा है तो आपको हम बता दें कि सिर्फ मध्यपरदेश में छे किसानों ने जितनी हमें सूचना है कि छे किसानों ने आत्महत्या की है पिछले नौ सालों में नौ सालों से तीन बार के मुख्यमंत्री शिवराज जी है जहां भाजपा की सरकार है पिछले नौ सालों में अकेले मध्य प्रदेश में ग्यारा हजार से ज्यादा किसानों ने आत्महत्या की है और करीब करीब सब की हालत इसी परिवार जैसी रही है या रहने वाली है बहुत सारे किसान अभी भी ऐसे हैं जो आत्महत्याएं कर रहे हैं और सबसे हैरानी की बात ये है कि उन परिवारों के लिए करज में दबे किसानों के लिए कोई राहत के शब्द कोई सांतवना के शब्द किसी तरफ से सुनाई नहीं दे रहे हैं कम से कम सरकार इतना कर सकती है कि इन इस जनता से वो ये कह दे कि आप लोग आपकी जान कीमती है आप लोग देश के लिए अन उगाते हैं सबका पेट भरते हैं आप अपनी जान नहीं दे हम आपके लिए कुछ करेंगे इतना कह देने में किसी सरकार का कोई कुछ नहीं जाता ह करोणों के घुटाले करोणों के गबन ये सारी जगाहों पहो रहे हैं ये भौपाल में हो रहे हैं ये दिल्ली में भी रहे हैं अभी शिवराजg जी ने जो यात्रा की थी Cry अगर हमारी прекрас आ पढ़ी वह बरबादी जिन पैसों की हुई है कारिकरम में और रोटशो में वह पैसा अगर इन किसानों पर लगाया जाये तो जो किसानों ने इस देश को आत्म निर्भर बनाया था Green Revolution लाके वही किसान इस देश को अपनी किसानी से और और ज़्यादा अमीर बना सकते हैं और वही किसान इस देश की अर्थ ब्यवस्था की रीड है जैसा कि कुछ युवा किसान कह रहे थे मनसौर में कि अगर हमारी बात नहीं सुनी जाएगी तो हम किसी दूसरे के लिए अनाज उगाना बंद कर देंगे हम सिर्फ अपने लिए अनाज उगाएंगे ऐसी कोई इस्थिती आएगी तो सोचने वालों को यह सोचना चाहिए कि वो कैसी इस्थिती उत्पन होगी इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद मिलेंगे किसी अगले पड़ाओ पर शुक्रीज़ाओ